तो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy में आपको एक ऑप्शन मिलता है, ये बोल सकते हैं एक फीचर मिलता है जिसका नाम है बिक्सबी रूटीन। दोस्तों ये बिक्सबी रूटीन होता क्या है और इसको कैसे यूज करेंगे तो आगे आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं बिक्सबी रूटीन होता क्या है। बिक्सबी रूटीन एक तरीके से आर्टिफिशियल एक आपका एक फीचर होता है। उसके अंदर क्या होता है, जैसा कि आपने वहां पर सेट कर दिया कि अगर मैं अपने घर पे हूं या फिर मैंने सेट कर दिया कि अगर मैंने कोई ऐप खोली तो उसको ऐप खुलने के बाद मेरे मोबाइल में क्या चेंजेस हो या फिर क्या फीचर ऑटोमेटिक इनेबल हो जाए, तो वो होता है बिक्सबी, जो कि आपके कहने से पहले वो आपका काम करता था, जो कि आपने ऑलरेडी सेट करके रखा है। कह सकते हैं कि भाई मैंने सेट करा कि मैंने अगर गैलरी खोलूं तो मेरा mobile auto rotate automatic on हो जाए ताकि मुझे बार बार उस पर क्लिक ना करना पड़े, या फिर अगर मैं कोई कैमरा खोलूं तो उसमें ब्राइटनेस मेरी बढ़ जाए, उसका साउंड बंद हो जाए, तो ये सब चीजें काम करता है बिक्सबी रूटीन। तो आगे आपको बताने वाला हूं एक्चुअल यूज कैसे यूज करेंगे, कहाँ ये फीचर मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ बिक्सबी रूटीन के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको एक सिंपल सा थोड़ा सा एग्जाम्पल बताता हूँ। आप देखेंगे मेरे मोबाइल में यहाँ पर मैंने पोर्ट्रेट को इनेबल कर रखा है, या फिर बोल सकते हैं ऑटो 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 रोटेट को मैंने लॉक करके रखा है। बट जब जैसे ही मैं यहाँ पर गैलरी को ओपन करूंगा, आप यहाँ पर देखेंगे मेरा ऑटो रोटेट ऑटोमेटिक ऑन हो गया है। आपको दिख रहा होगा ये मेरा ऑटोमेटिक ऑन हो चुका है। तो ये होता है बिक्सबी रूटीन, जो कि ऑटोमेटिक काम करता है बैकएंड में। तो इसको कैसे इनेबल करेंगे, कैसे यूज करेंगे, तो आगे बता देता हूँ। उसके लिए आपको करना होगा, यहाँ जाना है आपके अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ जाना है, एडवांस फीचर में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसमें जाना है एडवांस फीचर्स के अंदर। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिल जाएगा bixby routines, आपको इसके अंदर जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ जाना है बीच वाले में ऐड रूटीन में। ऐड रूटीन में जाने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है प्लस पे। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर करना है ओपन ऐप ओपन पे। जैसे ही ऐप ओपन पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप, आपको उस ऐप को सिलेक्ट कर लेना है जिसके लिए आपको लगाना है। लाइक मैंने यहाँ पर लगाना है गैलरी में, मैंने यहाँ पर गैलरी को क्लिक करा, यहाँ से इसको डन करा। डन करने के बाद आपको नीचे मिलेगा if then वाली कंडीशन। पहले if if मतलब कि जो कंडीशन आप चाह रहे हैं, जैसे कि कोई भी ऐप ओपन हो तो वो आपने वहां डाल दिया। अब उसके बाद क्या चेंजेस हो तो आप यहाँ पर then पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर अब मैंने चाह रहा हूं कि उसका रोटेट होना चालू हो जाए, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, वैसे तो आपको यहीं ऊपर ही मिल जाएगा, आप देखेंगे सजेशन पे आपको स्क्रीन रोटेशन को यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पोर्ट्रेट की जगह आपको ऑटो रोटेट पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आप डन कर देंगे तो वो हो जाएगा सेव। ये ऑलरेडी बना हुआ है इसलिए सेव नहीं हो रहा है।
तो दोस्तों जो सेकंड बताने वाला हूँ वो ये है जो कि रूटीन बिक्सबी रूटीन, आपको बेस्ट बिक्सबी रूटीन बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर अपने मोबाइल के साउंड को यहाँ पर मैंने ये करके रखा है नॉर्मल पे, और मैंने यहाँ पर कैमरा को ओपन करता हूँ। जब भी आप कैमरे को ओपन करते हैं और आप कोई फोटो क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे, मैं आपको यहाँ से साउंड करके दिखाता हूँ, आपको पता होगा यहाँ पर आवाज़ आती है। जब भी आप शटर पर क्लिक करेंगे तो ये शटर आवाज़ करता है। इसको ऑफ करने के लिए यहाँ पर कोई भी सेटिंग आपको दी नहीं गई है, कोई भी सेटिंग नहीं है जिसको आप ऑफ कर सकते हैं। बट आप बिक्सबी रूटीन की तरह इसको थोड़ा सा आप इसका जो साउंड है थोड़ा सा क्या इसका साउंड आप बंद कर सकते हैं। अगर आप अपने मोबाइल को यहाँ पर वाइब्रेट पे करते हैं या फिर म्यूट पे करके चलाते हैं तो वहाँ कैमरे का साउंड नहीं आता है आपको, तो उससे ही आपका बिक्सबी रूटीन वर्क करेगा। कैसे? अब मैंने यहाँ पर आया हूँ सेटिंग पे, सेटिंग पे आने के बाद वापस बिक्सबी रूटीन पे आया हूँ, या मैंने ऐड रूटीन पे गया। ऐड रूटीन पे जाने के बाद मैंने यहाँ पर इस पर क्लिक करा प्लस पे, और इफ कंडीशन में मैंने यहाँ पर चेक करा एपन ऐप में एपन ओपन पे, यहाँ पर अब मेरे को लेना है कैमरा, तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर ले लिया कैमरे को, यहाँ मैंने कैमरे को ले लिया और डन कर दिया। और यहाँ पर आप देन कंडीशन में आपको लेना क्या है, यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेट वाला ऑप्शन दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको साउंड एंड मोड पे क्लिक करके अब मैंने यहाँ पर सेट कर दिया म्यूट और उसको यहाँ से डन कर दिया और नेक्स्ट कर दिया और यहाँ से मैंने उसको डन कर दिया। अब क्या होगा, अब आप देखेंगे मेरे मोबाइल का जो साउंड है अभी नॉर्मल पे है। जैसे ही मैं यहाँ पर कैमरे को ओपन करूंगा और यहाँ पर आप देखेंगे मेरा साउंड म्यूट पे आ गया, आप देख रहे होंगे। तो ये बिक्सबी रूटीन की तरह काम करता है और अब आप, आपका शटर का बटन नहीं चलने वाला, आप भी बोल सकते हैं शटर की बटन की आवाज आपको नहीं आने वाली। तो ये वाला फीचर भी बहुत शानदार, मतलब ये, ये रूटीन्स है, बहुत शानदार रूटीन है। ये तो मुझे सबसे बेस्ट लगा क्योंकि बहुत इरिटेट करता है। कभी हम कहीं ऐसी कंडीशन में होते हैं जहां पर उसकी आवाज हमें नहीं चाहते तो भी आ जाती, तो आप इस चीज का यूज करेंगे रखेंगे तो ऑटोमेटिक वो यूज कर सकता है। उसके बाद दोस्तों मैं थर्ड बताने वाला हूँ, वो भी बहुत कमाल का है। वहां पर होता क्या है दोस्तों, यहाँ एड रूटीन पे जाएंगे, यहाँ पर आप प्लस पे जाएंगे, यहाँ पर आपको जो थर्ड बताने वाला हूँ वो है चार्जिंग को लेके, या बोल सकते हैं बैटरी लेवल को लेके। आप लोग क्या करते हैं, मोबाइल को चार्ज पे तो लगा लेते हैं हम लोग, बट होता क्या हम भूल जाते हैं यार चार्ज कब होगा, जब तक चार्ज होता है तो वो ओवर चार्ज हो जाता है। बट अगर आप इस चीज का यूज करेंगे तो आपका मोबाइल ओवर चार्ज होने से वहां पर बच जाएगा। कैसे? जैसे कि मैंने यहाँ पर सेट कर दिया कि मेरे मोबाइल की बैटरी हंड्रेड या फिर मैंने यहाँ पर नाइन्टी सेट कर दिया, नाइन्टी और इक्वल टू एबव पे सेट कर दिया और डन पे क्लिक करा। यहाँ पर अब यहाँ पर देन पे आए, अब यहाँ कंडीशन क्या होगी, तो अब मैं यहाँ चाहता हूँ कि जैसे कि 90% या 90% के ऊपर आए तो मेरे पास म्यूजिक चालू हो जाए। तो मैं यहाँ म्यूजिक पे आ गया हूँ और म्यूजिक पे मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कौन सी ऐप में आपको म्यूजिक प्ले करना है, तो आपको जो सी भी अपनी ऐप है आपको उस पर सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे। तो होगा क्या है, जैसे ही वो 90 लेवल पे हो जाएगा आपको वहां पर बिक्सबी रूटीन आपको बता देगा कि भैया आपका मोबाइल 90% के ऊपर चार्ज हो गया है, तो हो सके तो आप उसको निकाल लो। तो बहुत शानदार ये वाला जो रूटीन है बहुत शानदार है दोस्तों। उसके बाद जो नेक्स्ट रूटीन बताने वाला हूँ वो है, यहाँ पर प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, आपको ऐप उस पर प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है इनकमिंग कॉल पे। यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, इनकमिंग कॉल पे यहाँ पर मैंने आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं फॉर एवरीवन और फ्रॉम स्पेसिफिक यूजर। मैंने सेट करा फ्रॉम एवरीवन और यहाँ पर मैंने प्लस प्लस सेट करा। यहाँ पर मैं करने वाला क्या रहा हूँ, इफेक्ट डालने वाला हूँ, जो कि पहले आप इफेक्ट नहीं डाल सकते थे इनकमिंग कॉल में। आप बिक्सबी रूटीन के थ्रू वहां पर आप, आप इफेक्ट डाल सकते हैं। कैसे, एज इफेक्ट्स। तो मैंने ये कर लिया, यहाँ पर आ गया एज इफेक्ट में। एज इफेक्ट में आने के बाद एज लाइटिंग पे आ गया हूँ। एज लाइटिंग पे आने के बाद मैंने यहाँ पर सेट कर लिया, लाइक मैंने ये वाला सेट कर लिया और उसका कलर जो भी आप सेट करना चाहें तो मैं इसका कलर सेट कर लेता हूँ, ये वाला आपको दिख रहा होगा साइडों में आ रहा है, और मैंने यहाँ से कर लिया उसको डन। ये आप देख सकते हैं लाइट लाइट से आ रहा है। मैं इसका रूटीन यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ ताकि जल्दी से जल्द अपन को दिख जाए। तो अभी ये सेट हो गया है, तो आप देख रहे होंगे ये ऊपर की तरफ आपको दिख रहा होगा कि सेट हो गया है। आप देख सकते हैं ऊपर आपको दिख रहा होगा ये सेट हो गया है। अब मैंने इसको कोई दूसरा कलर लग लूँ जिससे इजीली आपको दिख, अब आप देख सकते हैं ये सेट हो गया है और मैंने यहाँ से डन करा। डन करने के बाद मैंने इसको कर दिया नेक्स्ट और यहाँ पर इसका नाम दे दिया। अब क्या होगा, अब कोई भी मुझे कॉल लगाएगा तो वो वहां पर आप देखेंगे वो उसका वहां पर वो चालू हो जाएगा। अब मैं फोन लगाता हूँ
तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आपको नोटिफिकेशन में दिख रहा होगा, ये एज पैनल बहुत शानदार ये वाला फीचर काम करता है। अगर आपको एज इफेक्ट्स लगाना है अपनी कॉल स्क्रीन पे तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों जो फिफ्थ बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है। दोस्तों होता क्या है, हम यहाँ पर लोकेशन को ऑन करके रखते हैं तो यहाँ पर हमारी बैटरी बहुत खाता है, ऐसे बोल सकते हैं हमारी बैटरी बहुत ज़्यादा वहाँ पर चलती है। बट आप चाहते हैं कि ये हमारा बंद हो जाए, बट अगर मुझे किसी ऐप में ज़रूरत पड़े लोकेशन की तो वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाए, हमें बार बार ऑन या ऑफ करने की ज़रूरत ना पड़े। तो उसके लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं बिक्सबी रूटीन का। उसके लिए मैं आपको वापस यहाँ ले जाता हूँ बिक्सबी रूटीन में। यहाँ पर आने के बाद जाना है आपको ऐड में। ऐड में जाने के बाद आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पर मैं करने वाला हूँ ऐप ओपन पे। ऐप ओपन पे जाने के बाद अब मैं चाह रहा हूँ यहाँ पर मैप को, कि जब भी मैं मैप खोलूँ या फिर अगर आप जोमेटो या फिर कोई सी भी ऐप यूज़ करते हैं जहाँ पर आपको लोकेशन की ज़रूरत हो तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। मैंने मैप्स पे डाल दिया और मैंने यहाँ पर क्लिक करा। यहाँ पर यहाँ पर आने के बाद मैंने डाला लोकेशन पे और लोकेशन पे क्लिक करके मैंने यहाँ पर ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद मैंने इसको यहाँ से कर दिया इनेबल। और अब जब भी मैं मैप खोलूंगा तो आप देखेंगे मैंने यहाँ पर अभी बंद करके रखी, लोकेशन मेरा बंद है, लोकेशन मेरी बंद है। अब मैं जब भी यहाँ पर मैप को खोलूंगा, मैं यहाँ पर मैप खोलूंगा तो मेरी लोकेशन वो ऑटोमेटिक चालू हो जाएगी। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक चालू हो जाएगी और जैसे ही मैं ऐप बंद करूंगा वो लोकेशन काम करना वापस बंद कर देगी। आप देख सकते हैं। तो ये ऐसे वर्क करता है बिक्सबी रूटीन। तो ये वाला भी बहुत शानदार रूटीन है। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट रूटीन बताने वाला हूँ उसके लिए वापस आपको यहाँ ले जाता हूँ। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है ऐड में। ऐड में जाने के बाद प्लस में जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे प्री डिफाइंड आपको मिल जाएंगे जिसके लिए आप डाल सकते हैं, लाइक स्लीपिंग का, बिफोर बेड का, स्पेसिफिक टाइम का, टाइम पीरियड का, प्लेस का, हेडफोन जब आप कनेक्ट करें, wire, charging status, battery, wifi, अगर आप चाहते हैं कि जब भी आप इस वाईफाई पे कनेक्टेड हो और उसके बाद वो ऑटोमेटिक दूसरे काम चालू हो जाए, मतलब आप कोई दूसरी ऐप चालू हो जाए तो वहाँ पर आप ऐसा कर सकते हैं। या साउंड मोड चेंज हो जाए, डार्क मोड चेंज हो जाए, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे प्री डिफाइन दिए गए हैं। अब मैं आपको यहाँ पर नेक्स्ट बताने वाला हूँ बटन को लेके। अगर आप चाहते हैं दोस्तों, यहाँ पर अगर आप बटन को प्रेस करके रखते हैं तो आपको पता है यहाँ पर बिक्सबी रूटीन खुल जाता है। बट अगर आप चाहते हैं कि ये रूटीन ना खुले, इसके अलावा और कुछ खुले, तो आपको यहाँ पर बटन एक्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पर साइड पे क्लिक करना है और प्रेस एंड होल्ड पे क्लिक करना है। और यहाँ पर डन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर प्लस पे क्लिक करेंगे और आप चाहते हैं क्या है, क्या एक्शन हो जाए, तो अगर आप यहाँ पर कुछ भी एक्शन चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जाना है फंक्शन पे, चाहते हैं कि यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑन हो जाए तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और इसको डन कर दिया। तो अब देखेंगे जब भी मैं इसको दबा के रखूंगा तो आपको दिखेगा, मैं इसको दबा के रखूंगा तो ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। बट अनफॉर्चुनेटली आपको उसको बंद करने के लिए यहाँ ऊपर से ही बंद करना पड़ेगा, क्योंकि उसका बंद करने का ऑप्शन नहीं दिया, सिर्फ आप उसको टर्न ऑन ही कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर आपको मैंने कुछ बिक्सबी रूटीन बताए, ये बहुत कम ही बताए, इसमें बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत सारे बिक्सबी रूटीन्स कर सकते हैं, जिसको मैं आगे आपको बताऊंगा। अभी मैंने आपको कुछ बेसिक्स बताए, उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो वीडियो लाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूले। नीचे आपको रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाना ना भूले। साथ में नोटिफिकेशन बेल का आइकन को भी दबाना ना भूले, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूले। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।